Paytm postpaid क्या है और हम इसे कैसे अपने पेटीएम वॉलेट में इनेबल कर सकते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है केके और आप देख रहे हैं KK HindiGyan यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि paytm postpaid क्या है और अपने पेटीएम वॉलेट में हम इसे कैसे इनेबल कर सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं बिना समय गंवाते हुए। और सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, खुद का पेटीएम वॉलेट ओपन करता हूँ और जो जो स्टेप मैं बताता हूँ वो आप स्टेप फॉलो करना है। सबसे पहले बात करेंगे कि पेटीएम वॉलेट में जो paytm postpaid की फंक्शनैलिटी जो आया है वो क्या है। आप देखेंगे कि यहाँ पे पे यहाँ पे जो मेनू है टॉप में, पे, यूपीआई मनी ट्रांसफ़र, पासबुक, और यहाँ पे आपको नया चीज़ मिल रहा होगा paytm postpaid, राइट। तो यहाँ पे क्लिक करके आप paytm postpaid को आप इनेबल कर सकते हो, ठीक है ना। ये paytm postpaid क्या होता है, एक वर्चुअल कार्ड है, बेसिकली वर्चुअल क्रेडिट कार्ड है। पेटीएम क्या करता है कि आप इस महीना में पैसे खर्च करो और नेक्स्ट मंथ के सेवन तक आप पे कर सकते हो और इसके लिए कोई फ़ी नहीं है, ठीक है ना, कोई चार्ज वो नहीं करते हैं। नेक्स्ट मंथ के सेवन तक आपको पे कर देना है, इस महीने में खर्च करना है, नेक्स्ट मंथ के सेवन तक आपको पे कर देना है। ये जो इसके लिए जो क्रेडिट लिमिट है, इसके लिए लिमिट्स है पोस्टपेड के लिए, paytm postpaid के लिए हर एक लोगों के लिए अलग अलग है कि आपकी क्रेडिट कैसी है, पास्ट में आप कितना पेटीएम यूज किए हो, कैसे यूजर्स हो, उसके बेसिस पे बहुत सारे क्राइटेरिया के बेसिस पे लिमिट डिसाइड करते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, आप paytm postpaid क्या है आप समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं और मैं आपको बताता हूं कि इसे इनेबल अपने पेटीएम वॉलेट में कैसे करेंगे। तो paytm postpaid पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद थोड़ा वेट करना है, लोड हो रहा है। लोड होने के बाद आप देख सकते हैं कि get up to thirty thousand spend limit, तो वो मेरे लिए लिमिट है, लेकिन बाकी लोगों के लिए अलग लिमिट हो सकता है कि थर्टी थाउजेंड तक मैं क्या कर सकता हूँ, इस महीना खर्च कर सकता हूँ और नेक्स्ट मंथ में मैं पे कर सकता हूँ। इसके लिए कोई भी डॉक्यूमेंटेशन की ज़रूरत नहीं है, कोई भी डॉक्यूमेंट आपको सबमिट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और इसके लिए जीरो इंटरेस्ट लगते हैं, जीरो फी और जीरो चार्जेस लगते हैं, क्लियरली लिखा हुआ है। और यहाँ टर्म्स एंड कंडीशन आप यहाँ पर क्लिक करके सारे डिटेल में आप चाहे तो ये पढ़ सकते हैं, ठीक है ना। ये मैं इतना डिटेल में नहीं जाऊँगा, आप पढ़ सकते हैं। उसके बाद नीचे आप देख सकते हैं कि I agree to the terms and condition को आपको क्लिक करना है, चेक करना है। उसके बाद क्लिक करना है आपको activate my paytm postpaid, तो इस पर क्लिक करता हूँ मैं। तो आ, हो गया प्रोसेसिंग, थोड़ी देर किया, उसके बाद लिखता है congratulations you have activated Paytm postpaid spend limit to one thousand, right. तो ये क्या बोल रहा है कि आ, मेरा paytm postpaid एक्टिव हो चुका है, ठीक है ना। और लिमिट जो है अभी वन थाउजेंड बोल रहा है, ठीक है ना। और ये क्या कर सकता हूँ, ये अमाउंट मैं इस महीने में खर्च करके नेक्स्ट मंथ में क्या कर सकता हूँ, बेसिकली ये पे कर सकता हूँ। तो वहाँ पे थर्टी थाउजेंड दे रहा था, वो लिमिट नहीं है, actually thirty thousand max limit है। जो थर्टी थाउजेंड बोल रहा था वो मैक्स लिमिट है। और आपकी क्या लिमिट है वो आप जैसे ही अप्लाई करेंगे, जैसे मेरी लिमिट वन थाउजेंड है, वन थाउजेंड मैं इस महीना में खर्च कर सकता हूँ और नेक्स्ट मंथ के सेवन से पहले मुझे पे कर देना होगा, ठीक है ना। आप सेवन के बाद पे करते हैं तो ये कुछ इंटरेस्ट या कुछ चार्ज पे करेंगे, पे करना होगा आपको, ठीक है ना। तो यूजर को बेसिकली जीरो से लेके थर्टी थाउजेंड के बीच में कोई भी पोस्टपेड पोस्टपेड अमाउंट के लिए एलिजिबल है यूजर, ठीक है ना। मैं जीरो जीरो रुपीज़ से थर्टी थाउजेंड के बीच में मेरे क्रेडिट के अकॉर्डिंगली मैं वन थाउजेंड के लिए एलिजिबल हूँ, तो वन थाउजेंड मैं इस महीना में खर्च करूँगा, नेक्स्ट मंथ में पे कर सकता हूँ। तो दोस्तों आशा है कि आप पेटीएम में पोस्टपेड क्या है वो आप समझ गए होंगे और इसे कैसे हम अपने पेटीएम वॉलेट में इनेबल करते हैं। आशा है वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो के नीचे जो लाइक बटन से जरूर प्रेस करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नई जानकारियों के साथ।